तो आज हमारा है जोग्रफी का थार्ड लेसन तो मैं थार्ड लेसन रीड करने से पहले आपसे एक बात कहना चाहती हूं कि पढ़ने का क्या फायता है सबसे पहला फायता यह है कि हमारा सारा बेस तयार हो जाएगा और क्या फायता है कि हमारी एक्जाम दे रहे हैं सस्ट का उसके लिए अगर आपको हमारी क्लास से ही समझ में आ रहा है तो आप हमारी क्लास सुन सकते हैं और जो मैं पॉइंट बताती हूं उनको लर्निंग के लिए आप नोट्स कर सकते हैं यह बुक में अंडरलाइन कर सकते हैं तो गाइस मैं स्टार्ट करती हूं आज अपना थर्ड चैप्टर तो लेस्ट तो थर्ड लेसन का नाम है प्रथिवी की गतियां प्रथिवी की गतियां पहले हम बहुत कौन-कौन सी चीजें पढ़ चुके हैं यह लेशन टू उसमें मैंने प्रिथिवी के बारे में आर्थ के बारे में पढ़ाता कि और स्प्रिथिवी अपनी अच पर जोकी हुई है और चांस पढ़ेते तो आज हम पढ़ेंगे पृतिवी की गतियां कि पृतिवी की गति क्या है तो आप देखना जैसे कि आप जानते हैं पृतिवी की गति दो प्रकार की होती है कितने प्रकार की होती है पृतिवी की गति दो प्रकार की होती है घूणन एवं परिक्रमन एक तो होता है गूणन, एक होता है परिक्रमन, पृत्वी का अपने अच्छ पर गूमना गूणन कहलाता है, जैसे कि मैंने आपको बताया था एक बार, कि जब हम यग में परिक्रमन लगाते हैं, वेदी की, यग में जो वेदी बनती हैं, उनकी परिक्रमन लगाते हैं, वो होता ह है हमारा परिक्रमाण और जब मैं आरती करते हैं हम लोग और आरती करके जब हम घूमते हैं वह मारा परिक्रमाण है और जो हम आरती करके घूमते हैं, वो हमारा घूणन है, ठीक है, तो I think ये point आपको clear होके आओगा कि घूणन और परिक्रमन में क्या रिफ्रेंस है, ठीक है, तो पृतिवी का अपने अच्छ पर घूमना ही क्या कहलाता है, घूणन कहलाता है, सूर के चारोर एक इस तर कच्छ में पृतिवी की गति को परिक्रमन कहता है, सूर के चारो, जैसे ये सन है, अब इसके चारो और पृतिवी को गूम रही है, वो परिक्रमन है, जब यहां ये ऐसे ऐसे गूमती है, वो घूणन है, ठीक है, पृतिवी का आच एक कालपनिक रेखा है, जो हमने पहले लेसन में हैं तो यह हमारा कितनी का को नाती है साड़े- 62 डिकरी का कौड बनाती है । वह सम्तटल जो कश्य के द्वारा बनाया जाता है उसे कच्छीё शम्तल कहते है तो अगर पूछे कच्छी सम्तल कर नसके लिए । साड़े 26 डिग्री का कोड़ बनता है अगर पूछता है कि पृतिवी अपने अच पर कितनी जुकी है तो साड़े 23 डिग्री जुकी है तो आगे बढ़ते हैं वह समतल उसे कच्छी समतल कहते हैं पृतिवी सूर से प्रकास प्राप्त करती है कहां से प्राप्त करती है सूर से पृतिवी का आकार गोले की समाने, इसलिए एक समय में सिर्फ इसके आदे भाग पर ही सूर की रोशनी प्राप्त होती है, सूर की और वाले भाग में दिन होता है, जबकि दूसरा भाग होता है, सूर से दूर होता है, वहां रात होती है, गलोब पर वह ब्रत जो दिन तथा रात को विवाज़त करता है उसे प्रदीप्त ब्रत कहते हैं कौन सा ब्रत कहते है प्रदीप्त ब्रत कैसे कहते हैं गलोब के गलोब में जो ब्रत होता है जो दिन और रात को विवाज़त करता है कि ये दिन है ये रात है उसे क्या कहते है प्रदीप्त ब्रत कहते हैं तो इस पॉइंट को याद रखना कि लोग पर वह ब्रत जो दिन रात को विवाशत करता है उसे प्रदीप्त ब्रत कहते है यह ब्रत अच्छ के साथ नहीं मिलता है जैसे कि आप चित्र नंबर 3.2 में के समय काल को पृथिवी एक दिन कहा जाता है ये प्रथिवी की गति हैंने कि ये ग्राप बना है ये हमारा अच्छ है ये heck ये पर ये अच्छ है, तो कितने जोका हुए साड़ेति एक टेश डिग्री और ये पूझे है कच्छी सम्तल है, अगर वो पूझे कि पृतिवी अपने कच्छी सम्तल पर कितने अंज का कोण बनाती है, तो साड़े 66 डिगरी का कोण बनाती है, ठीक है, पृतिवी का आच पर जोगा हो तथा कच्छी सम्तल, यह दोनों किलियर हो गए, पृतिवी अगर उप्सन आता है कि प्रतिवी अपने आचे पर साड़े टेश řिगरी जोहाई तो यह सफ्थाई है अगर यह संब डी है कि इस संबर्ण 165,66 डिगरी तो यह भी आपका अंसर सही होगा इन इस सुन pap तो हमारा इतने पार्ट पर जितना दिख रहा है इतने पार्ट पर हमारे दिन होगा और पीछे के भाग पर हमारा क्या होगा रात होगा ठीक है घुणन के कारण ही प्रित्वी पर दिन और रात होते हैं इंपोर्टेंट पॉइंट है याद रखना गाइस ठीक है किसके कारण फिर्फिवी भूणन नहीं करें तो क्या होगा सूर के तरफ बाले पृत्वी के भाग में हमेशा दिन होगा जिसके करां इस भाग में गर्मी लगातार पड़ेगे उस दूरी भाग में हमेशा ठंड पड़ेगी r гएगी थी रहेगे जहां सन है वहां पर हमेशा घर्मी रहेगी ठीक है यह तो हमारी अंडरिस्टेंडिंग बीस चीजह है ठीक है पृतिवी की दूसरी गति जो सूर के चारों और कच्छ में होती है उसे परिक्मार कहते हैं यह तो सूर रहा और यह पृतिवी गूम रही है यह परिक्मार है जो मैंने अभी एक्जामपल लेकर आपको समझाता है पृतिवी एक बर्स में 365 और कितने वन उपन फोर दिन में सूर का चक्का लगाती है ठीक है हम ता सुपदा के लिए 6 घंटे को इसमें से नहीं जोडते हैं तो कितने घंटे 6 घंटे नहीं जोडते यानिक कि 365 और क्या क्या 1 बटे 4 दिन लगता है एक साल में उसे परिक्मा करने में ठीक है तो यह 6 घंटे जोड़ Sum8 – 24 साल में चार साल में लेकामार तो इसलिए आयता है कि 6 x 4, 6 x 24, तो 24 का एक दिन होता है, तो 4 साल में ये गंटे जोड़ जोड़ के एक दिन बनाते हैं, इसलिए हमारा लीप पर सो जाता है, ठीक है, प्राचीन भारती खगोल सास्ती, आरभट ने बताया कि पृत्वी गोल है और अपने अच पर घुणन करत है, तो यह देखो, यह ग्राफ इंपोर्टेंट है, तो ध्यान से देखना, यह तो सन है, ठीक है, यह प्रिथिवी चक्कर लागा रही है, यह देखो, अपने अच पर जुक्ली हुई है, ठीक है, तो यह क्या है, देखो, सबसे पहले, यह उत्री दुब और यह दच्छुन होता है, यह 21 मार्च को, यह 23 सेतंबर को होता है, बसंत रितु, यह भी विशुब होता है, ठीक है, बसंत रितु और बसंत रितु, दोनों में ही बसंत रितु है, ठीक है, लेकन यह सरद बसंत रितु है, और यह ग्रीस में बसंत रितु है, ठीक है, यह दोनों बसंत रितु पर बराबर होते हैं उन्हें ही विशुप कहा जाता है ठीक है अब ये क्या है हमारा ठीक है उत्री गोलार्द में सीतरी तु दच्छन आयतन के 22 देसंबर को ये कब होता है 22 देसंबर को और ये वाला 21 जून को ठीक है तो याद रखेंगे दिन और रात कब बराबर होते है विसुप जिसे विसुप कहते हैं वह उता है वहाँ पर दिन और रात बराबर होते हैं इसलिए उन्हें विसुप कहते हैं 21 मार्च और 23 सेप्टेंबर को ठीक है अब आंगे पढ़ेंगे हम चार वर्सों में प्रतिक वर्स के बचे हुए 6 घंटे मिलाकर एक दिन यानी 24 घंटे के बराबर हो जाते हैं इसके अतरिक दिन को फरवरी के महिने में जोड़ा जाता इस प्रकार प्रतिक चौथे वर्स फरवरी मां 28 की बदले कितने की हो जाती है 29 की ऐसा वर्स जिससे 366 दिन होते हैं उसे लीब बर्स कहा जाता है जो मैंने अभी आपको समझाया आगे और पता लगाए कि अगला लीब बर्स कब होगा यह मैंने चेत्र आपको समझा दिया है ध्यान दी प्रतिवी पूरे कच में एक ही देशा पर जुकी हुए है देखिए एक ही देशा में जुकी है ना कोई देशा चेंज नहीं है उसकी सामनता एक वर्स को गर्मी सर्दी वसंद एबं सरत रितूं में बाटा जाता है किसमें किसमें बाटा जाता है गर्मी सर्दी वसंद रित किस कारण होता है उसके पृतिवी के घुडन के कारण और रित्यूम में परवर्तन किसके कारण होता है बताएंगे रित्यूम में परवर्तन होता है पृतिवी का सूर के चार और परिकमा लगाने से ठीक है इस पॉइंट को ध्यान लखेंगे इसमें डिफरेंस याद करेंगे खुड़न के काने दिनों रात होता है और रित्मों में परिवर्तन होता है सुर के चारओ और बिठीबी का परीखमर लगाँएचि अई होप आपको ही समझ में आती आओगा आगी चलते हैं द्रुबों के पास वाले छेते में कम उसमा प्राप्त होती है क्योंकि वहां सूर की किरने तिर्चा पड़ती है उत्री द्रुब सूर की तरब जोका होता है तता उत्री द्रुब रेखा के बाद वाले भाग पर लगबग 6 महीने तक लगाता दिन रहता है कहां उत्री द्रु भाग में गर्मी का मौसम होता है, बिश्वत बरत के उत्री भाग में गर्मी का मौसम होता है, 21 जून को इन शेत्रों में सबसे लंबा दिन और सबसे छोटी रात होती है, कहां उत्री भाग पर, पिरतिवी के यह अवस्था को उत्री आयनांत कहते हैं, क्या कहते हैं, उत्री आयनांत कहते हैं यह था यह जून तो यह देखो सूर की यह ऐसी जुकी है तो सूर की रोशनी कहां पढ़ रही है हमारी करक्रेका पर सीधी करक्रेका में पढ़ रही है उत्री भाग में तो यहां पर हमें गर्मी रहेगी और इधर सूर की रोशनी कहां है तो यहां पर सर्दी रहेगी और जब जहां सूर की रोसनी सीधी पड़ रही है जादा पड़ रही है तो दिन भी बड़ा होगा तो 21 जून को उत्री गोलार्द का दिन बड़ा होता है रातें छोटी होती है और दच्छनी गोलार्द में क्या होगा दिन छोटा होगा और रातें बड़ी होगी 21 ज जब यहाँ दिन बड़ा राच छोट तो जष्ट उल्टा यहाँ हो जाएगा दच्छण गोलार्थ में यहां का होगा कि रातें बड़ी होगी और दिन छोटा होगा 21 जून को इसे उत्री जैतन कहते है सेम एसा यहां पर यहां की किरणा सीधी हमारी कहा पर जादा पढ़ रहती होस्फर perks और सबसे बड़ी रहती होगी और उत्तरी और कि सूर्की और जुके होने के कारण मकर रेखा पर सूर्की किर्णे सीधी पढ़ती है अभी मैंने बताया कहां पढ़ती है मकर रेखा पर आप सीधे से वह ग्राफ पना लेना और एक बार समझ लेना आपको पॉइंट्स लिखने की जरूरत नहीं है उस ग्राफ से आपको ठीक होते है ठीक इसके ठीक विप्रीत स्थित उतरी गोलार्द में हो उतरी गोलार्द में है जाने कि एक बड़ा दिन चोटी रहते और गर्मी और उतरी रहते चोटी राते और गर्मी और जश्ट विप्री तो उसका कर देना ठीक है क्या आप जानते हैं कि ऑस्टेलिया में ग्रीस मुजित्व में क्रिसमस का पर्व मनाया जाता है बताइए तो आगे बढ़ते हैं 21 M öğ 23 स्टंबір को सुर्की किरणे बिश्वत बुरत पर सीधी पढ़ते हैं मों साओस इस हवस्ता में कोई भी द्रूब सूर्की ऊर नहीं जुआ होता है इसलिए पूरी पृत्री पर रात दिन बराबर होते हैं को मैंने अभी जश्ट समझाया ठीक है इसे बिसुप कहा जाता ठीक है बिसुप कैसे किसे कहते हैं जिस पर देनों राद बराबर होते हैं तो वो कब होते हैं तो यह सुरी 21 मार्च और 23 सितंबर को उत्री गोलार्द में सरद रितू होती है जब कि दच्णी गोलार्द में बस रितू होती है ध्यान रखना 23 सितंबर को उत्री गोलार्द में सरद रितू और दच्णी गोलार्द में बसंत रितू होती है जब उत्री गोलार्द में सरद रितू होती है तब दच्णी गोलार्द में सरद रितू होती है ठीक है दोनों पॉइंट याद रखना ठीक है यह बैच मेनी बताते हैं कि 23 स्टमबर को अगर उत्री गोलायत में सरद इरितु है तो दाच्शणी गोलायत में बसंत रित्व होगी व therefore 21 खिस्थिटी में कि बिफ्रीत होती है दिन रात का परिवर्तन और परिकमाण के खारण रित्वों का परिवर्तन ठीक है next part so guys हमारा lesson यहीं पर होता है finish यह हमारी question इनको आप ध्यान रखना and then यह क्या है यह खेल दिया गया है यह बच्चों की activity है वो जब आप teacher बन जाओगी तब उनको activity कराना तो guys I hope आपको मेरी यह वीडियो पसंद आई हो और आपके लिए बहुत ही मैं चाहती हूं कि कोई भी अपनी पढ़ाई से बंचेत ना रहे चाहे वह house woman हो या फिर वह या फिर कोई working person है कोई भी है तो मैं नहीं चाहती कि उसकी time की कमी की बना रहे हूं जिनके पास time नहीं है मलब काम में बिजी है तो आप वर्क करते करते भी एंसी आटी सीरीज पढ़ सकते हैं सुन सकते हैं क्योंकि मैं उसमें important point को बार-बार recall कराती हूं revise कराती हूं जिससे कि आपके mind में वह point fit हो जाएंगे ठीक है गाइस तो I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी और गाइस आप लोग प्लीज कमेंट जरूर कर दिया करो कि आपको वीडियो कैसा लगा है आपके feedback से ही हमें motivation मिलता है मैं पढ़ने को तो अपने मैं तो अपनी रीटिंग करी रही थी अगर चाहती तो मैं अपनी आपसे पढ़ती रहती मुझे कोई जरूरत नहीं थी ऐसे बोल बोल कर पढ़ने मैं नहीं जाती कि मैं किसी को भी पढ़ाई पढ़ना पाए कोई अपनी काम की वज़े से वर्क की वज़े से तो मैंने उनके लिए ही सीरीज मोस्टली शुरू किया हाउस वाइफ है जो खना बनाते बनाते आप आराम से एयरफोन लगाके ncrt reading सुन सकती है and then मैंने roadmap पूरा and subject दोनों का road मैं बना दिया है और daily target मैं daily आपको share कर देती हूँ छोटी short video type बनाती हूँ छोटी सी उसमें daily का target रहता है and telegram channel पर भी मैं daily target share करती हूँ आप जितने चल्दी आप लोग telegram channel से जुड़ जाएंगे तो आपको वहाँ पे हरी हर चीज मिल जाएगी and हमारी pdf ncrt की सारी पीडिया वहीं पे मैं upload करती हूँ और भी आपको जो कोईरी हूँ जो भी आपकी परिशानी हो तो प्लीज आप मुझे comment box में comment जरूर करें और channel को like करें, subscribe करें, answer करें, thank you guys, take care, bye bye